हेलो दोस्तों, नमस्कार। Market learner lover YouTube channel में मैं आपका दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेलेक्ट जरूर कर लीजिएगा। देखिए, आपने थंबनेल देखा होगा कि ऐसा जो मौका है वो बार-बार नहीं आता है ज़िंदगी में, एक ही बार आता है। तो वो क्या मौका है? देखिए, जब भी मार्केट में गिरावट होती है तो ये हमारे लिए जो हम इन्वेस्टर होते हैं उसके लिए मौका ही होता है एक, क्योंकि गिरावट में फिर हमें अच्छे शेयर सस्ते में मिल जाते हैं। कभी भी देखिए, इंसान हो या शेयर मार्केट, जाना उसने ऊपर ही है, बस हमने क्या करना है कि कंपनी अच्छी उठानी है। हमेशा वो इसी तरीके से चलेगा। मान लीजिए वो ऊपर गया, थोड़ा सा फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर गया, नीचे आया, तो ऐसे चलता रहेगा, लेकिन वो लास्ट में ऊपर की ओर ही जा, जाता हुआ हमें दिखाई देगा। तो ऐसे मार्केट में जो है, गिरते हुए मार्केट में हमें अच्छे शेयर जो है लॉन्ग टर्म के लिए उठा लेने चाहिए। और देखिए, आज की इस वीडियो में हम तीन से चार, चार स्टॉक ऐसे बताने वाले हैं जो इन फ्यूचर बहुत ही अच्छी ग्रोथ दिखा सकते हैं। लेकिन अगेन कहना चाहूँगा कि ये कोई रिकमेंडेशन नहीं है, आपने ख़रीदना है, बेचना है या एवरेज करना है वो आपके ऊपर बात है। सिर्फ ये एक एजुकेशन पर्पज़ के लिए है। लेकिन हाँ, जो मेरा व्यू है वो मैं बता रहा हूँ, इन चारों कंपनियों में मैं बहुत अच्छा इन्वेस्ट करने वाला हूँ। इसमें से एक पैनी शेयर भी होगा जिसकी कीमत क्या नौ या दस रुपये के आसपास है, क्योंकि देखिए वेल्थ अगर ज़्यादा क्रिएट करनी है हमें तो एक पैनी शेयर ज़रूर हमारे पास होना चाहिए, एक से दो पैनी शेयर होने चाहिए। और सिर्फ अपना हद से हद दस परसेंट जो पोर्टफोलियो का होता है, दस परसेंट से ज़्यादा पैनी शेयर में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। तो दस परसेंट के आसपास पैसा इसमें लगा होना चाहिए हमारा पैनी शेयर में, क्योंकि इससे ही वेल्थ हमारी क्रिएट होती है। तो चलिए कर लेते हैं पहले स्टॉक की बात अपने। तो हमारा जो आज का पहला स्टॉक है उसका नाम है देखिए वेदांता लिमिटेड। तीन सौ आठ रुपये अभी करंट प्राइस चल रहा है और कंपनी का जो फ्यूचर प्लान है बहुत ही अच्छा है, एक्सटेंशन कर रही है। फिलहाल जो कामकाज करती है हमारी कंपनी ये, ये करती है माइनिंग में काम, zinc, lead, silver, copper, aluminium, iron और भी बहुत सारी चीज़ें, गैस वगैरह सब में ये माइनिंग करती है और ऑयल की रिफाइनिंग भी ये करती है कंपनी। साथ ही साथ देखिए अब जो है इसने उड़ीसा में, उड़ीसा में जो है एक लाख करोड़ रुपए का इन्वेस्ट करने के लिए बोला है। जो अभी वहाँ मीटिंग हुई थी, एक समिट हुई थी, वहाँ पर इन्होंने एक लाख करोड़ रुपए के एमओयू साइन किए हैं। और परसों ही वेदांता के बारे में जो इनके अनिल अग्रवाल जी हैं उन्होंने बोला था कि इस कंपनी को जो है दो हज़ार तीस तक सौ बिलियन मतलब सौ अरब डॉलर की कंपनी ये बना देंगे दो हज़ार तीस तक। अभी कितना मार्केट कैप है कंपनी का? अभी है लगभग बारह बिलियन के आसपास, बारह बिलियन डॉलर के। सिर्फ देखिए एक सौ सॉरी एक लाख चौदह हज़ार चार सौ पंद्रह करोड़ की कंपनी है, ये दस लाख करोड़ की कंपनी हो जाएगी सिर्फ दो हज़ार तीस तक। तो बहुत ही शानदार कंपनी का विजन है। और गोवा में भी इन्होंने अभी माइनिंग की एक खान पे जीती थी, बिड जीती थी इन्होंने, जिसमें तैंतालीस हज़ार करोड़ रुपए की बोली इन्होंने लगाई थी और 50 सालों के लिए माइनिंग का पट्टा वहाँ पर इन्हें मिल गया है गोवा में। तो फ्यूचर प्लान कंपनी का बहुत ही अच्छा है, एक्सटेंशन कर रही है कंपनी अपने बिजनेस का। हाँ, कर्जा तो कंपनी के ऊपर है, लेकिन देखिए डिविडेंड का बादशाह है ये कंपनी और अभी जो है हमें काफ़ी अच्छे करेक्शन पर मिल रहा है। कभी इसका शेयर 400 के आसपास हुआ करता था, 438 तक ये इसने हाई लगाया था और अब जो है हमें तीन सौ रुपये पर ये मिल रहा है, तो बहुत शानदार प्राइस पर मिल रहा है। और देखिए वेदांता को जो है डिविडेंड का बादशाह भी कहा जाता है। और अगर इसके हम रिटर्न की बात करें तो एक दिन में माइनस के रिटर्न है, माइनस में है देखिए लगभग एक परसेंट के माइनस रिटर्न। पाँच दिन की अगर बात करें तो पाँच दिन में दो परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न है। एक महीने की बात करें तब भी नेगेटिव है। छः महीने की बात करें तो छः महीने में तैंतीस परसेंट के रिटर्न है। मतलब लॉन्ग टर्म में कंपनी अच्छा रिटर्न देती है हमें। एक साल की बात करें तो तेरह परसेंट के माइनस में। और देखिए मोर टाइम देखें तो कभी कंपनी हमें एक रुपये पे भी दिखाई देती थी ट्रेड करती हुई। ये देखिए यहाँ देखिए एक रुपये दस पैसे पे भी हुआ करती थी और आज तीन सौ सात रुपये पचानवे पैसे है। तो कितना बड़ा कंपनी ने रिटर्न दिया है इसने। और जो डिविडेंड देती है बहुत तो बहुत ही शानदार है, बहुत ही ज़्यादा शानदार रिटर्न है जो डिविडेंड के मिलते हैं। तो डिविडेंड बहुत ही तकड़ा ये कंपनी देती है। और इन फ्यूचर ये 300 का प्राइस जो है आपको 3000 5000 तक भी जाता हुआ दिखाई दे सकता है 2030 तक। ये है कि लॉन्ग टर्म ये हमें होल्ड करना पड़ेगा। लॉन्ग टर्म का मतलब मेरा ये नहीं है कि दो से तीन साल, लॉन्ग टर्म का मतलब है कम से कम भी नहीं तो पाँच से सात साल इसको होल्ड करना पड़ेगा। उसके बाद ये कम से कम आपका पैसा देखिए दस से बीस गुना भी करता हुआ दिखाई देगा और जो डिविडेंड मिलेगा वो तो अलग है ही। बात कर लेते हैं अपने दूसरे स्टॉक की। तो नेक्स्ट स्टॉक है हमारा टाटा इलेक्सी। करंट प्राइस छः हज़ार चार सौ उनतीस रुपये का है। बहुत से लोगों को बहुत महंगा लग रहा होगा, लेकिन एक से दो शेयर लेकर अगर डाल दो इसके तो इन फ्यूचर बहुत ही शानदार रिटर्न कंपनी दे सकती है। आईटी की कंपनी है और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी में कामकाज करती हुई दिखाई देती है, क्लाउडिंग में काम करती है और सिर्फ चालीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है। तो यहाँ से आप देखिए ना कि शेयर प्राइस से अगर छः हज़ार रुपये आप लगाते हैं, इसमें छः हज़ार चार सौ का एक शेयर लेते हैं तो भी बहुत शानदार रिटर्न इन कंपनी ये कंपनी जो है इन फ्यूचर दे सकती है। दस हज़ार तक का इसका जो है हाईएस्ट गया था, अभी लो पर मिल रहा है क्योंकि सारे आईटी शेयर अभी माइनस में ही चल रहे हैं। और देखिए बुक वैल्यू है इसकी दो सौ बहत्तर की, पी है उनसठ का। अभी थोड़ा से दिन और इसको पी को चालीस के आसपास तक आने दीजिए, उसके बाद इसमें बाइंग की जा सकती है। सैंतीस का इसका आर ओ ई है, आर ओ सी है सैंतालीस का, और फेस वैल्यू दस की है, तो स्प्लिट भी देखने को हमें कंपनी में मिल सकता है। कंपनी के अगर देखें हम कुछ कॉन्ज और प्रोज की बात करें तो कॉन्ज में बस ये है कि बुक वैल्यू से ऊपर ट्रेड कर रहा है, लेकिन कंपनी जब अच्छे प्रॉफिट करती है तो ये बुक वैल्यू से ऊपर ट्रेड करने लगती है, हमेशा ही होता है ये। और देखिए अगर प्रोज की बात करें तो एक गुड क्वार्टर कंपनी के एक्सपेक्ट किया जा रहा है। पाँच साल से छब्बीस परसेंट के लगभग जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो बनाई हुई है कंपनी ने, और आर ओ ई तीन साल से पिछले इकतीस परसेंट का है, और एक हेल्दी डिविडेंड भी देती है कंपनी, छप्पन परसेंट का डिविडेंड पे आउट बना रखा है।
कंपनी की सेल्स भी हमेशा बढ़ती हुई दिखाई देंगी। 400 करोड़ की हुआ करती थी, सात सौ तिरसठ करोड़ की हो गई हैं। प्रॉफिट की बात करें तो प्रॉफिट भी हमेशा बढ़ता हुआ ही दिखाई देगा। पिछहत्तर करोड़ का कभी हुआ करता था, एक सौ चौहत्तर करोड़ का भी हो चुका है। देखिए अगर इसके इन आंकड़ों पर गौर करें तो देखिएगा पिछले 10 सालों से भी 17% की प्रॉफिट ग्रोथ बनाई हुई है, सॉरी सेल्स ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ 32 की और सी ए जी आर उनचास का है। Equity पर रिटर्न 34% का है। तो बहुत बढ़िया रिटर्न कंपनी पहले भी दे रही है, लेकिन अब देखिए जब से हमारा जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी है इसमें कामकाज होते हुए दिखाई दिया है, तब से देखिए 31% सेल्स ग्रोथ बढ़ रही है, प्रॉफिट ग्रोथ 46% से बढ़ रही है, सी ए जी आर बारह परसेंट से बढ़ा है और Equity पर जो रिटर्न मिला है वो मिला है 37% का। तो सब कुछ बहुत अच्छा होते हुए कंपनी में दिखाई दे रहा है। अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो लगभग 44% प्रमोटर्स के पास है, एफ I I के पास लगभग साढ़े पंद्रह परसेंट। देखिए कितना तगड़ा अमाउंट एफ I I ने लगाया हुआ है। डी I I के पास भी लगभग 4% है और पब्लिक के पास लगभग 37% है। अब देख लेते हैं अपना तीसरा शेयर जो कि एक पैनी शेयर है। शेयर का नाम है, देखिए कंपनी का नाम है मिष्ठान फूड लिमिटेड। सिर्फ नौ रुपये सत्रह पैसे पर ट्रेड कर रहा है। एक नेगेटिव रिटर्न कंपनी ने दिया है अभी तक। और ये जो है प्रीमियम बासमती राइस में काम करता हुआ दिखाई देता है हमें, एफ एम सी जी में काम करता है। इसके पास ऑटोमेटिक स्टोर्स हैं और अभी जो है सिर्फ इंडिया में कामकाज करते हुए हमें दिखाई देता है, लेकिन फ्यूचर इसका ये है कि यह विदेशों में भी काम करें और इसी की वजह से इसके जो प्रमोटर्स हैं वो रोज़ के रोज़ डेली के डेली माल उठा रहे हैं। देखिए 917 करोड़ की छोटी सी कंपनी है, नौ रुपये सत्रह पैसे का इसका करंट प्राइस है और लगभग लगभग अपने लो के पास मिल रहा है। बुक वैल्यू है एक रुपये तेईस पैसे की, पी भी सस्ता है इसका 21 का, आर ओ ई है 38 का और आर ओ सी है 36 का। इतनी छोटी कंपनी होने के बावजूद भी 36% से ज़्यादा का आर ओ ई दे रही है कंपनी, तो बहुत ही शानदार ये माना जाएगा। और यहाँ देखिए, देखिए पेनी शेयर जो है हमेशा ही ऐसे ही पेनी शेयर ढूंढने चाहिए अगर लेने हैं तो। देखिए सिर्फ कौन में है कि बुक वैल्यू से ऊपर ट्रेड कर रही है क्योंकि अच्छे प्रॉफिट करती है, पहले ही बताया है अच्छे प्रॉफिट करेगी तो बुक वैल्यू से ऊपर तो ट्रेड करेगी ही। साथ ही साथ देखिए इसने जो है इसके प्रोज देखिए अपना डेप्ट कम किया है, ठीक है, एक गुड क्वार्टर कंपनी देने वाली है। 80% का सी ए जी आर पिछले 5 सालों से बनाया हुआ है, कितना तकड़ा। और इतनी छोटी कंपनी होने के बावजूद भी 58% का एक हेल्थी डिविडेंड पे आउट इसने बना रखा है। और यहाँ नीचे आप देखेंगे तो देखिए सेल्स ग्रोथ 47% से बढ़ी है, प्रॉफिट ग्रोथ 310% से। स्टॉक सी ए जी आर अभी नहीं बढ़ा है ज़्यादा क्योंकि इस बार करेक्शन देखने को मिला है सी ए जी आर में। और Equity पर रिटर्न है 37%। छोटी कंपनी होने के बावजूद अच्छे रिटर्न कंपनी दे रही है। कर्जा कंपनी के पास है नहीं। और अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो लगभग लगभग 50% है पब्लिक के पास और 50% है प्रमोटर्स के पास। और आप अगर इसमें देखिए यहाँ पर इसके कर्जे की बात करें तो सिर्फ 41 करोड़ का छोटा सा एक कर्जा है, तो बहुत बड़ी बात नहीं है।
और देखिए अभी हम आ चुके हैं बीएसई की साइट पर और यहाँ लास्ट में हम देखें अगर कारपोरेट एक्शन में जाके, तो यहाँ आप देखेंगे कि ये देखिए इनके एक प्रमोटर हैं ये हितेश कुमार गौरीशंकर पटेल। अगर यहाँ से आप देखें इनको, यहाँ से नीचे से हमेशा देखिए इनका ही नाम हर, हर जगह आपको मिलेगा यहाँ से ऊपर को, और ये हमेशा उठा रहे हैं एक्विजिशन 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 डेली ये जो है शेयर उठा रहे हैं अपने कंपनी के। और ये देखिए 15 नवंबर से इन्होंने मार्केट में शेयर उठाना शुरू किए हैं और अभी तक जो है ये उठा ही रहे हैं डेली। लास्ट बार 7 दिसंबर को इन्होंने परचेज किया था अपने ही शेयर। तो क्योंकि कंपनी का देखिए पता है इन्हें कि अब जो है इनका कंपनी बहुत अच्छा करने वाली है, तभी तो डेली ये प्रॉफिट सॉरी डेली माल उठा रहे हैं अपना ये, है ना, डेली होल्डिंग बढ़ाए जा रहे हैं क्योंकि अब जो है कंपनी बहुत ही अच्छा इन फ्यूचर करने वाली है। तो अब बात कर लेते हैं देखिए लास्ट कंपनी की। लास्ट जो शेयर है हमारा, इसका नाम है टाटा पावर कंपनी लिमिटेड। 217 का करंट प्राइस है, 2% की गिरावट है। मार्केट में गिरावट चल रही है, इस गिरावट का देखिए फ़ायदा हमें उठाना चाहिए और इसके फेवर में बहुत सारी चीज़ें आती हैं। देखिए अभी जो है 1 लाख ईवी चार्जिंग स्टेशन ये बनाने वाले हैं और सोलर रूफटॉप में ये काम कर रहे हैं। इन फ्यूचर जो है, जो हमारा रिन्यूअल एनर्जी है उसमें देखिए ये किंग बनता हुआ हमें दिखाई देगा ये शेयर। हाँ, कर्जा तो कंपनी में है, लेकिन फिर भी इन फ्यूचर जो है कर्जा ये कम कर देगा, तो मार्केट का लीडर है ये, अपने सेगमेंट का market leader. Market cap company का देखें तो उनहत्तर हज़ार करोड़ का है, 217 का करंट प्राइस है, दो सौ अट्ठानवे का हाई और 190 का लो, तो ये भी लगभग लो के पास मिल रहा है हमें। स्टॉक का पी है 27 का, बुक वैल्यू 80 की है, डिविडेंड भी कंपनी देती है, आरओई और आरओसी इसका थोड़ा सा कम है, लेकिन अब जैसे जैसे रिन्यूअल एनर्जी में काम होगा ये हमें अच्छे रिटर्न देता हुआ शेयर दिखाई देगा। बात करें कंपनी की सेल्स की, तो जहां कहीं सेल्स तैंतीस करोड़ तैंतीस हज़ार करोड़ की हुआ करती थी, वहां इक्यावन हज़ार करोड़ की हो गई हैं। जहां देखिए प्रॉफिट हुआ करते थे कभी 12 करोड़ के, तो ये 12 करोड़ से बढ़कर अब हो गए हैं 3000 करोड़ के। यहाँ आप देखिए कितना शानदार प्रॉफिट ग्रोथ हमें कंपनी में देखने को मिली है। और पहले अगर हम बात करें तो पहले तो खैर कम ही थी प्रॉफिट ग्रोथ, लेकिन अब देखिए जब से रिन्यूएबल एनर्जी में कामकाज होना शुरू हुआ है, सेल्स ग्रोथ 36% से बढ़ी है, प्रॉफिट ग्रोथ लगभग दुगनी हो गई है 70% से। सीएजीआर इस बार नहीं बढ़ा है, इस बार सस्ते में भी मिल रहा है हमें। कंपनी के पास रिजर्व भी हैं लगभग पच्चीस हज़ार करोड़ के, लेकिन कर्जा भी है तिरपन हज़ार करोड़ का। ये थोड़ी सी दिक्कत वाली बात कंपनी में दिखाई देती है। अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें तो शेयर होल्डिंग पैटर्न भी हमें अच्छा दिखाई देता है। छियालीस परसेंट देखिए प्रमोटर्स के पास है, लगभग सैंतालीस परसेंट और लगभग सवा दस परसेंट एफ I I और डी I I के पास देखिए कितना तगड़ा माल है, चौदह परसेंट से ऊपर का। भारत सरकार पे भी इसका कुछ शेयर्स हैं और पब्लिक के पास है सिर्फ अट्ठाईस परसेंट। तो दोस्तों आज के चार बेस्ट स्टॉक जिसमें मैं इन्वेस्ट करने वाला हूँ, मैंने किया हुआ भी है इनमें कुछ में और कुछ में जो है अभी नहीं किया है तो उनको अब मैं करूँगा। तो ये थे सारे स्टॉक। दोस्तों वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। ऐसी ही वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिलती रहेंगी। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।